हलो दोस्तो चैट जीपीट का नाम आपने इन दिनों सुना ही होगा सोशल प्लैटफॉर्म्स पर काफी वायल हो चुका है चैट जीपीट किसी मैजिक से कम नहीं है आप इसमें हर तरह की इंफॉर्मिशन निकाल सकते हैं यहां तक कि आप इसे इंस्ट्रक्शन देकर जनरेट कर सकते हैं तो आज इस वीडियो में कुछ इसी तरह चैट जीपीटी पर माइक्रोसॉफ्ट एक्सल की वीपीए कोडिंग सर्च करेंगे तो जैसा कि आप यहां देख सकते हैं कि इस फोल्डर में कुछ फाइल्स हैं इसे मैंने वन टुट्वेंटी सिक्विंस करनी होगी और इसके लिए मैं चैट जीपीटी की मदद लूगा ब्राउजर में मैंने चैट.openai.com को उपन किया हैं इसे यूज करने के लिए मैं गूगल से लॉग इन हो रहा हूँ अब नीचे इस सच बॉक्स में मैंने इस तरह से इंस्ट्रेशन टाइप किया है कि I want to rename bulk the files in folder through Microsoft Excel VBA. VBA should prompt user to select a folder, VBA should search those files whose names are given from 1st cell to last cell of range A of sheet 1. Rename them with the names given in 1st cell to last cell of range B of sheet 1. For example, old file name that is in cell A1 will be renamed by cell B1 similarly A2 by B2 and śb3 and Fredeener. to each row and rename the files, जैसे ही मैंने Enter key press किया, आप देख सकते है कि Chat GPT VBA Codes generate करने लगा है, अब इन सभी Codes को ट्राय करके देखते हैं, कि ये वर्क करते हैं या नहीं, इन सभी Codes को मैंने copy कर लिया है, Excel file open करी है, अब Alt F11 press करके VBA Windows open किया है, module में सभी VBA codes को यहां paste किया है और अब finally micro को run करता हूँ जैसा मैंने chat GPT में type किया था कि VBA should prompt user to select a folder वैसे ही यहां macro folder को browse करने के लिए prompt कर रहा है मैं desktop पर folder 1 select करता हूँ और आप देख सकते हैं कि macro successfully run हुआ है और यह सभी files प्रेनेम हो चुकी है आपके instructions जितने clear होगे chat GPT उतना ही better result आपको देखा अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो like और subscribe जरूर करें और comment में यह लिखकर बटाए कि क्या chat GPT useful है या नहीं Thank you